नमस्कार दोस्तों, हम हैं Knowledge junction और मैं Knowledge junction से अभी आपके साथ आपके जनरल करंट का डेली डोज लेकर हाजिर हूँ। आज 17 जुलाई 2021। आइए शुरू करते हैं 17 जुलाई 2021 की प्रमुख खबरें जो आपके कंपटीशन के लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे पहली खबर, अंतर्राष्ट्रीय न्याय के लिए विश्व दिवस 17 जुलाई 2021। हर साल 17 जुलाई को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय न्याय के लिए विश्व दिवस मनाया जाता है। यह दिन अंतर्राष्ट्रीय न्याय की मजबूत व्यवस्था को चिन्हित करने और पीड़ितों के अधिकारों को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। इसके अलावा 17 जुलाई को हर साल अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय के बारे में बताना भी है। यह दिवस मनाने की शुरुआत 17 जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे को आईसीसी की स्थापना संधि रोम संविधि को अपनाने की वर्षगांठ का प्रतीक है। सुरेखा सीकरी का निधन। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार विजेता अभिनेत्री सुरेखा सीकरी का 75 वर्ष की उम्र में मुंबई में निधन हो गया। मशहूर सीरियल बालिका वधू में दादिसा की भूमिका निभाने वाली सुरेखा कार्डियक अरेस्ट से निधन हो गया। उन्होंने 1978 में पॉलिटिकल ड्रामा फिल्म किस्सा कुर्सी का से डेब्यू किया था। उन्होंने 73 साल की उम्र में उन्होंने अपना पहला फिल्म फेयर अवार्ड जीता था। भारतीय पत्रकार दानिश सिद्दीकी की हत्या। अफगानिस्तान के कंधार प्रांत में पुलित्जर पुरस्कार विजेता भारतीय फोटो पत्रकार दानिश सिद्दीकी की हत्या कर दी गई। अफगानिस्तान के राजदूत फरीद ममुंडजे ने शुक्रवार को इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि दानिश सिद्दीकी अफगान सुरक्षा बलों के साथ एक रिपोर्टिंग असाइनमेंट कर रहे थे और उसी दौरान उनकी हत्या कर दी गई। भारतीय मूल की सीमा नंदा को अमेरिका श्रम विभाग की सॉलिसिटर नियुक्त किया गया। अमेरिकी सीनेट के श्रम विभाग में भारतीय मूल के नागरिक अधिकार की वकील सीमा नंदा को सॉलिसिटर के रूप में नियुक्त किया गया है। वह ओबामा प्रशासन में श्रम विभाग में डेमोक्रेटिक नेशनल कमेटी की सीईओ के रूप में अपनी सेवाएं दे चुकी हैं। आईसीसी ने किया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 के ग्रुप का ऐलान।
आईसीसी ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 के ग्रुप का ऐलान कर दिया है। पहले ग्रुप में इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका और वेस्टइंडीज़ की टीमें हैं। वहीं दूसरे ग्रुप में भारत, पाकिस्तान, न्यूजीलैंड और अफगानिस्तान ही है। दोनों ही ग्रुप में दो दो टीमें जुड़ेंगी और जिनका फैसला क्वालिफायर मैचों से होगा। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 की मेजबानी बीसीसीआई द्वारा ओमान और संयुक्त अरब अमीरात में 17 अक्टूबर से 14 नवंबर तक किया जाएगा। एनुअल इंटीग्रेटेड रेटिंग रिपोर्ट 2019-20 में गुजरात को पहला स्थान। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी की साल 2019-20 की AIRR annual integrated rating report में गुजरात की कंपनियों ने पहला और हरियाणा ने दूसरा स्थान हासिल किया है। पीएफसी बिजली कंपनियों को लोन देता है और हर साल कंपनी की कार्यप्रणाली को लेकर सर्वे कराता है। सर्वे में 12 राज्यों की 20 बिजली वितरण कंपनियों का अलग अलग बिंदु पर सर्वे किया गया। मुकेश अंबानी ने जस्ट डायल में चालीस दशमलव नौ पाँच फीसदी हिस्सेदारी खरीदी। अरबपति मुकेश अंबानी की company Reliance retail ventures limited ने जस्ट डायल लिमिटेड के अधिग्रहण की घोषणा की है। कंपनी जस्ट डायल में चालीस दशमलव नौ पाँच फीसदी हिस्सेदारी के लिए तीन हज़ार चार सौ सत्तानबे करोड़ रुपए निवेश करेगी। अगली खबर पे चलते हैं। पीएम मोदी ने गुजरात में 1100 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का किया उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए गुजरात में कई प्रोजेक्टों का उद्घाटन किया। इनमें गांधीनगर रेलवे स्टेशन, एक्वेटिक और robotic gallery, Gujarat science city में नेचर पार्क सहित कई प्रोजेक्ट शामिल हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित इस उद्घाटन समारोह में प्रधानमंत्री के अलावा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव, रेल राज्य मंत्री दर्शना जरदोश और गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी भी शामिल हुए। गांधीनगर स्टेशन पर बना पाँच सितारा होटल 318 कमरों वाला है और 790 करोड़ रुपए की लागत से बना है। इस रेलवे स्टेशन का पुनर्विकास और उसके ऊपर पाँच सितारा होटल का निर्माण जनवरी 2017 में शुरू हुआ था और प्रधानमंत्री मोदी ने इसकी आधारशिला रखी थी। होटल के ठीक सामने एक सम्मेलन केंद्र स्थापित किया गया है, जिसका नाम महात्मा मंदिर है। प्रधानमंत्री ने अहमदाबाद के साइंस सिटी में तीन नए आकर्षणों का भी उद्घाटन किया। इन आकर्षणों में एक एक्वेटिक गैलरी, एक रोबोटिक गैलरी और एक नेचर पार्क भी शामिल है। इसके बाद चलते हैं आगे खबरों पर आज की।
आंध्र प्रदेश सरकार ने ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण की घोषणा की। आंध्र प्रदेश सरकार ने राज्य सरकार में प्रारंभिक पदों और सेवाओं में नियुक्ति के लिए आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों यानी ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण की घोषणा की है। 103वें संशोधन अधिनियम के तहत आरक्षण दिया गया है। इसकी जो कुछ मुख्य बातें हैं कि एक व्यक्ति जिसकी सकल पारिवारिक आय 8 लाख रुपए प्रतिवर्ष से कम है और जो मौजूदा आरक्षण योजनाओं के तहत कवर नहीं है, उसे आरक्षण का लाभ मिलेगा। यह मुख्य रूप से कापू समुदाय को लाभान्वित करेगा। ये याद रखना है आपको, कापू समुदाय, जिन्हें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण की मौजूदा योजना के तहत आरक्षण नहीं मिला था। ईडब्ल्यूएस श्रेणी के प्रारंभिक नियुक्तियों में एक तिहाई पद महिलाओं के लिए आरक्षित होंगे। ईडब्ल्यूएस श्रेणी के तहत आरक्षण का लाभ उठाने वाले संबंधित व्यक्ति को तहसीलदारों से ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र प्राप्त करना होगा, पड़ेगा। अगली खबर पे, विश्व बैंक समूह के एक सदस्य अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम ने हाल ही में भारत में तीव्र कोविड नाइन्टीन परीक्षण के लिए मेडिजीनोम में 16.5, 16.5 मिलियन डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है। आईएफसी द्वारा किया गया निवेश मेडिजीनोम की नैदानिक सेवाओं के विस्तार में सहायता करेगा, जिससे दक्षिण एशियाई आबादी की जीनोमिक डाटा को भी बढ़ावा मिलेगा। अगली खबर, भारत के पड़ोसी देश चीन से लाई गई भारत की पहली मॉन्क फ्रूट की खेती हिमाचल प्रदेश में कुल्लू में शुरू की गई। यह फल अपने गुणों के लिए गैर कैलोरी प्राकृतिक स्वीटनर के रूप में भी प्रसिद्ध है। C S I R I H B T द्वारा चीन से बीज आयात करने और इसे घर में उगाने के लिए <clears throat> तीन साल के बाद फील्ड परीक्षण शुरू हो गया है। सोशल मीडिया कंपनी ट्विटर ने हाल ही में अपने फ्लीट्स फीचर को बंद करने की घोषणा की है। यह फीचर तीन अगस्त के बाद उपलब्ध नहीं होगा। ट्विटर इस फीचर को बंद कर रहा है क्योंकि यह ज़्यादा से ज़्यादा यूजर्स को आकर्षित करने में विफल रहा है। भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु ने हाल ही में गर्मी के प्रति सहनशील कोविड वैक्सीन विकसित की है। यह शोध एसीएस इन्फेक्शियस डिजीज पत्रिका में प्रकाशित हुआ है। परीक्षण में यह वैक्सीन सैंतीस डिग्री सेल्सियस पर भी एक महीने तक स्थिर रही।
तो मित्रों, ये थे आज 17 जुलाई 2021 के current affairs के प्रश्न। तो आइए चलते हैं, जैसा हमने वादा किया था कि 5 से 10 प्रश्न आपको रोज़ हम जीके के रिवाइज कराएंगे। तो आज के जीके के कुछ प्रश्न और उनके उत्तर ये रहे। भारतीय ऋण गारंटी निगम की स्थापना कब की गई? प्रश्न दोबारा सुन लीजिए, भारतीय ऋण गारंटी निगम की स्थापना कब की गई? इसका सही उत्तर है मित्रों 1971 में, 1971 में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। बंधुआ मजदूर उन्मूलन आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? बंधुआ मजदूर उन्मूलन आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? इसका सही उत्तर है मित्रों स्वामी अग्निवेश ने। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, बहुत ही सामान्य तरीके का प्रश्न है ये कि स्टैंड अप इंडिया को कब मंजूरी दी गई? ये एक प्रोग्राम था भारत सरकार का, stand up India. Stand up India को प्रोग्राम को कब मंजूरी दी गई? इसका सही उत्तर है मित्रों 6 जनवरी 2016। अगले प्रश्न पे आते हैं हम। किस आयुर्वेदाचार्य ने तक्षशिला विश्वविद्यालय में शिक्षा प्राप्त की थी? किस आयुर्वेदाचार्य ने तक्षशिला विश्वविद्यालय में शिक्षा प्राप्त की थी? इसका सही उत्तर है मित्रों जीवक ने। जीवक ने। अगले प्रश्न पे आते हैं मित्रों, भारत में लोक अदालत स्थापित करने वाला पहला राज्य कौन है? भारत में लोक अदालत स्थापित करने वाला पहला राज्य कौन है? इसका सही उत्तर है मित्रों महाराष्ट्र। देश की पहली महिला कोर्ट कहाँ प्रारंभ की गई? देश की पहली महिला कोर्ट कहाँ प्रारंभ की गई? इसका सही उत्तर है मित्रों पश्चिम बंगाल में। अगला प्रश्न कई बार ये एग्जाम में भी आया हुआ है कंपटीशन। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताएं। इसका उत्तर है मित्रों अनाईमुड़ी। अनाईमुड़ी।
भारत का सबसे बड़ा नौसैनिक अड्डा कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा नौसैनिक अड्डा, इसका उत्तर है मित्रों आईएनएस कदम्ब। आईएनएस कदम्ब। हमारा अगला प्रश्न है कि भारत ने किस देश में दुनिया का सबसे बड़ा वीजा केंद्र का अनावरण किया है? भारत ने अपने किस दे अपने किस पड़ोसी देश में दुनिया के सबसे बड़े वीजा केंद्र का अनावरण किया है? दिमाग पे जोर डालें, आपने निश्चित तौर पर पढ़ा होगा। और Knowledge junction आपको ऑप्शन नहीं देता है, वो इसलिए नहीं देता है ताकि आपके दिमाग पे जोर पड़े और आप उत्तर को बता पाएं। भारत ने किस देश में दुनिया का सबसे बड़े सबसे बड़ा वीजा केंद्र का अनावरण किया? इसका सही उत्तर है मित्रों बांग्लादेश। अगला प्रश्न, वायरलेस का आविष्कार किसने किया था? वायरलेस का आविष्कार किसने किया था? इसका सही उत्तर है मित्रों मार्कोनी ने। मार्कोनी ने। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों, जो हमारा जीव विज्ञान से संबंधित है कि जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया था? जीन से आप परिचित होंगे, जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया था? इसका सही उत्तर है मित्रों जोहानसन ने। जोहानसन। अपने अंतिम प्रश्न में आते हैं मित्रों हम। हमारा अंतिम प्रश्न आज का है, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? मुझे लगता है कि इसका उत्तर आप सभी को पता होगा कि भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है। इसका सही उत्तर है मित्रों देहरादून में। तो मित्रों ये थे आज के करंट जीएस के और जनरल नॉलेज के प्रश्न जो हम आपके लिए रोज लेके आते हैं मैं Knowledge junction से अभी, और आशा करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आ रही होगी। और कुछ जो तकनीकी दिक्कतें हमारे साथ हैं उनमें हम सुधार कर रहे हैं। कुछ हो सकता है कि वॉइस की प्रॉब्लम आपको लग रही हो या नॉइस की प्रॉब्लम जब कभी लग रही हो, इस पर हम लगातार काम कर रहे हैं और जल्द ही इसको दूर कर लिया जाएगा। और आपको अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, नीचे बेल आइकॉन है उसको दबा के, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चैनल को लाइक करें, अपने विचार दें कमेंट करके, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। हम और अच्छे अच्छे कंटेंट लेके आएंगे। इस चैनल पर आपको केवल शैक्षिक जानकारी ही नहीं, आपको अन्य जानकारियाँ भी मिलेंगी जो सामान्य जीवन से संबंधित रहेगी। मुख्य फोकस हमारा शिक्षा पे रहेगा, उसके अलावा हम ज्ञान से संबंधित अन्य मुद्दों पर भी लाते रहेंगे। आशा है आपका प्यार और विश्वास हमको इस तरह मिलता रहेगा। चैनल पे विद्यार्थियों के लिए विशेष रूप से मैं बार-बार कहता हूँ कि सिविल सर्विसेज के लिए, जो हमारे इलाहाबाद में बच्चे तैयारी कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं रह रहे के दस दस साल, उनके लिए हम लेकर आएंगे और हम ऑडियो फॉर्म में लाते हैं। हम उस फॉर्म में नहीं लाते हैं कि बच्चे वीडियो देखें, सोचता समय ना हो उनके पास वीडियो देखने का। ईयरफोन लगा लिया, अपना काम कर रहे हैं, खाना बन रहा है, बर्तन धुल रहे हैं बच्चे हमारे, और वो जानकारियाँ लेते रहना है। इस तरीके की चीज़ें चाहिए। हमेशा वीडियो देखना संभव नहीं होता है, इस वजह से हम बहुविकल्प नहीं देते हैं। हम दिमाग पे जोर डालते हैं, डलवाते हैं, इसके बाद हम आंसर निकलवाते हैं। तो इस तरीके से हमारी कुछ कारण प्रणाली है। आशा है आप स्वस्थ होंगे, अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, चैनल को लाइक कर दें, हमें मोटिवेशन मिलेगा इससे। आपका दिन शुभ हो, आप सफलता की तरफ बढ़ें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका मित्रों।